तो आई पेल 2019 इसका मैच नमबर 54 खेला जाना है सन्राइजर सहत्राबाद और रॉल चैलंजस बैंगलोर के बीच में जहां पर सन्राइजर सहत्राबाद को अगर प्ले आप्स मुकालिफाई करना है तो मैच जीतना बेहत जरूर है तो वहीं RCB की टीम के लिए बेहत कुरूसियल रहने वाला है तो आज की स्वीडियों हम यही बात करने वाले है कि कौन सी टीम इस मुकावले को जीतने वाली है लेकिन वीडियो सुरू करें इससे पहले अपनी क्रिकेट नौलेज से घर बैठे लाख और रुपय कमाने के लिए आप अभी नौस्टर प्रो एप को डाउनलोड करें और अगर आप इस एप को अभी डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको अभी आपके वॉलेट में 100 रुपय अल्रेडी मिल जाएंगे तो वही दोस्तों बात करते हैं कि दौनोई टीम्स की क्या प्लेइंग लावन रहने वाली है बात की जाए संराइजा सहगरावाद की प्लेइंग लावन की जो अपनी साख बचाने के लिए टूनामेंट को एक विनिंग के साथ खतम करने के लिए यह मैं जीतना चाहेंगे इनकी प्लेइंग लावन को देखते हैं तो जो रहने वाली है बात की जाए पिछ रिपोर्ट की तो मैच खेला जाना है एम चिन्नसवामी स्टेडियम बैंगलोर में जहांकी पिछ बैटिंग फ्रेंडली है मैदान छोटा है तो कही न कही यहां पर हाई स्कोरिंग मैचेज होते हैं और ये भी एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलने वाला है तो वहीं दूस्तों बात करते हैं दौनों ही टीम्स की बीच मैं खेले गए अब तक हैट टो हैड मैचेज में किस टीम का पलडा भारी है तो चौदा बार दौनों ही टीम्स का आमना सामना हुआ है जहाँ पर सनरजस हेदरवाद की टीम आठ वार और RCB की टीम मात्र पांच वार जीती है तो वहीं एक मैच में इनका रिजल्ट नहीं आया है तो ऐसे मैं हेदरवाद की टीम का पलड़ा यहाँ पर भारी है हेदरवाद की टीम यहाँ पर डौमिनेट करते हुए रखाई दे रही है तो वहीं दोस्तों बात करते हैं आज के मैच की ड्रीम 11 की टीम की तो ड्रीम 11 की टीम आपको मिलने वाली है टेलीग्राम चैनल पर इंस को प्रूफ आपको टेली ग्रामद पर मिल जाएंग तो पटा-फट जाईए टेली ग्रामद को जॉइन कर लिजिए इंस्टाग्रामद पर फैलो और वहीं दोस्तों मैं बात करूं आज का मैस के लिए इंस पर्सनल प्रेडीक्षण की तो मेरी प्रेडीक्षण इस मैच के लि लगातार पाते रहने के लिए आप अभी आर्सें डेटेन्मेंट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके रखें धन्यवाद